हर दिन गेहूँ के आटे की रोटी खाकर बोर हो गए हैं तो आज बनाऊँगी ना आटा ना मैदा, बल्कि रवा या सूजी बोल लीजिए, उसकी सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी। गेहूँ के आटे की जिस तरह से रोटी बनाते हैं, बिल्कुल वही टेक्निक रहेगी बनाने की। तो स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो पहले दो कप पानी को गर्म कर लेना है एक कढ़ाई में। रवा की रोटी सॉफ्ट बने, इसलिए गर्म पानी का यूज़ करेंगे इसे गूंदने में। तो अब पानी में ऐड कर दे रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और साथ ही इसमें एक चम्मच घी भी डालना है ताकि आटा में चिकनाहट रहे। घी के जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक और घी को एक बार मिक्स कर लेना है पानी में। पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है तो इस टाइम पे डालूँगी रवा। तो जिस कप से मैं पानी का मेज़रमेंट ली थी उसी कप से मैं रवा ली हूँ। तो बिल्कुल बारीक वाला रवा का इस्तेमाल करना है इसमें और इसमें धीरे धीरे करके डालना है और मिक्स करते जाना है। यदि आपके पास मोटा वाला रवा है तो उसे एक बार पीस लें, जार में डालकर मिक्सी ग्राइंडर में चला लें, बारीक कर लें, उसके बाद इससे आटा गूंदें। अब फिर से मैं हाफ कप रवा ली हूँ, वही सेम रवा है। तो मैं यहाँ पे दो कप पानी में वन एंड हाफ कप रवा का इस्तेमाल कर रही हूँ। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम पे रखकर लगातार इसे स्टर करते रहना है जब तक पानी सारा रवा एब्जॉर्ब ना कर ले। रवा को बीच में चेक कर लेंगे, यदि दानेदार लग रहा है, रवा सॉफ्ट नहीं हुआ है तो थोड़ा पानी और इसमें ऐड करेंगे। रवा जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाना चाहिए, तभी इसके डो से रोटी बन पाएगा, वरना रोटी बेल ही नहीं पाएँगे, फट-फट जाएगा। तो ये रवा सॉफ्ट हो चुका है तो अब इसे निकाल लेती हूँ एक बाउल में और थोड़ा ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसे गूंदना स्टार्ट करेंगे। काफ़ी गर्म में नहीं गूंद पाएगा इसलिए थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, लेकिन पूरा ठंडा नहीं होना चाहिए, हल्का गर्म ही रहना चाहिए। तो बस थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद अब इसे गूंदना स्टार्ट करेंगे। जिस तरह से गेहूँ के आटे के लिए डो रेडी करते हैं बस वैसे ही डो रेडी करना है इसका। इसे मसल मसल कर गूंदेंगे और एक चिकना डो रेडी कर लेंगे ताकि इसका जो रोटी बनाऊं वो बिल्कुल ही फटे नहीं और सॉफ्ट रोटी बने। तो देखिए मसल मसल का सॉफ्ट डो मैंने रेडी कर लिया है। अब इस डो से एक पेड़ा रेडी करेंगे। जितनी बड़ी रोटी चाहिए उस हिसाब से आप पेड़ा ले लीजिए। तो यहाँ मैं बहुत मोटी रोटी नहीं बनाने वाली हूँ, पतली पतली रोटी ही बनाऊँगी इससे। तो बस इस तरह से हाथों से गोल गोल घुमाकर एक पेड़ा रेडी कर लेना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल चिकना पेड़ा रेडी हुआ है। तो बस अब इसे बेलना स्टार्ट करती हूँ। बेलते वक्त ये चिपके नहीं, इसीलिए डस्टिंग के लिए मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ चावल का आटा।
अब इसे हल्के हाथों से बेलना शुरू करेंगे। इसे बेलते वक्त एक बात का ध्यान रखेंगे कि एक ही तरफ़ से प्रेशर नहीं देना है, चारों तरफ़ से बेलना है, ताकि इसकी थिकनेस चारों तरफ़ से एक ही तरह की रहे। तो देखिए, ये बेल कर मैं रेडी कर ली हूँ, अब तवा में डाल दी हूँ। तवा को पहले से ही मैं गर्म कर ली थी। तो बस तवा में डालने के बाद गैस का फ्लेम कर देंगे मीडियम। नीचे के साइड सिक जाने पे इसे पलट लेंगे और दूसरे साइड भी सेक लेंगे। तो देखिए दूसरे साइड भी हो चुका है। तो बस अब इसे तवे को हटाकर नेट पे रखकर इसे फूलने के लिए छोड़ देते हैं और तभी जब इसे डायरेक्ट गैस पे रखेंगे तो गैस का फ्लेम हाई पे कर देंगे ताकि ये जल्दी से फूल जाए। तो ये फूल गया है, दूसरा भी इसी तरह से बना लेती हूँ। सेम प्रोसेस है, सारे आटे से इसी तरह की रोटी बनाकर रेडी कर लेना है। इस तरह से ना सेक कर तवे पे भी सेक सकते हैं या फिर थोड़ा तेल लगाकर पराठे की तरह भी बना सकते हैं। मैं प्लेन बनाई हूँ, प्लेन रोटी, जिस तरह से चपाती बनती है सेम। तो देखिए ये फूली फूली रवा की रोटी बनकर रेडी है। तो बस अब इसे अपने मनपसंद सब्जी चटनी के साथ एंजॉय करें। देखिए ये रोटी कितनी सॉफ्ट बनी है, आप देख सकते हैं बिल्कुल गेहूं के आटे की तरह। कुछ डिफरेंट रोटी खानी है तो इस तरह से आप बना सकते हैं, काफ़ी इजी प्रोसेस है इसे बनाना। तो यदि मेरी रेसिपी आप सभी को पसंद आती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड एंड फैमिली के साथ, एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। पूरी वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।